उमर्नो प्रांत परमवीर चक्र मिला जब वो एक बार नहीं दो बार नहीं तीसरी बार लगातार हाथ में हैंड गरनेट लिए पाकिस्तानियों पर चड़ गया सर में गोली खाई और शहीद हुए किसके लिए हिंदुस्तान के लिए 1965 राश्पूदों को फिर महावीर चक्र मिला जब मेजर वलजीत सिंग रंदावा ने पाकिस्तानियों को ब्लैक रॉक से ख़देडा और 17 में को शहादत दी कैप्टेन रंवीर सिंग और सिपाही बुच सिंग दोनों को वीर चक्र मिला और जो पोस्ट उन्होंने अपनी जान देकर जीती वो हमारी सरकार ने पाकिस्तान को गुडविल दिखाने में वापस कर दी कश्मीर में आज भी राजपुताना राइफल्स का एक एक सिपाही अपनी वफादारी निभारा है हावल्दार रंवीर सिंग एक इंच अपने पोस्ट से नहीं ही जबकि उसका पुरा सेक्शन साफ हो गया था आज भी उनके लिए रजिमेंटल ओनर से बढ़ा और कुछ न किसकी है राजप्ताना की है राजप्ताना किसका है भारत का अरो अरे भारत क्या करें तुमारे लिए जब से ये प्रजातनतरा आया है न हमारे साथ सब्धूका हुआ है इसन Canadian coronavirus है और पीष सब्सक्राइम उपेन कीए एक भारत यहीं को चुछ से हैं urgent कि कोई वॉट नहीं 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 आ चाता है अपने घर के जमीन को अपना देश बढा झाल कर दो एक सरकार में जरोटी में नहीं आपा रही है अरे हमारी परंपरा है ना हजारों सालों कि थी और चीनी थी इन लोगों ने तब इन से अच्छी थी इसका आरोप इन लोगों ने हम पे लगाया था फिर भी पट्यारा रपोर्ट में सिर्फ हमारी खामिया हमारी गलतिया लिखी गई दिया और कुछ नहीं अरे इनकी नहीं एक चीज नहीं यह जो साफ है आज भी लोग हमें क्यों बना उडाते हैं बना इज़त करते हैं क्यों क्यों कि हमने त्यार किया है हमारी लोगों के लिए जोतपूर के महाजा ने वनलब भाई के सेक्रेटर की सर्थ पर बंदुक रख के कहा था देख जोतपूर की मेरी प्रजास से करदारी मत करना इन लोगों निस तब के साथ करता रहेगी सरषट के लोगसब एलेक्शन में जब राजकुमार खड़े हुए चुनाव के लिए तब क्या हुआ राजस्थान में कॉंगेश का पत्ता साफ पूरे देश में चौबिस राजकुमारों को लोगों ने चुनाए तब क्या किया ये लोगों ने और निया कॉंगर्स कमिटी के बैठक बुलाई हमारे शाही बत्ते बंतर थी हमें दी जाने वाली एक एक सुईधा को हटा दिया गया हमें इन लोगों के सामने जुकना अपड़ा है हार माननी पड़ी हम हाल गए कि हजार साल के बाद भी हम आप अपड़ी हम राजपूतों को इंसे बचाने के लिए एक होना पड़ेगा और पेट्रिट मस्त ऑन्वेस बेड़ी डिए डिपेंडिस कंट्री अगेंस इस कांट्री अगेंस इस कांट्मेंट जंग छेड़ी है हमें है आजादी की जंग अपनी समीन की जंग और उसकी यह जिए सेले साहिए सबसे महत्मूर्ण बात आपको प्रकून बाहना पड़ेगा जो आपको अपना खून बहाने के लिए तैयार नहीं है तो सब्सक्रा बंद करो इसकार नहीं होगा हमारी जमीन हमारी इजब हमारी आन हम आपस नहीं लापाएंगे कर अब एक वनिक यार है अपना न घून बाहने के लिए कि टो एक साथ एक आउर ऑाद दर बोलिए थीर बुके बॉर्चा प्रीड और रटा संद्रा या दिर किस कोटे पे जाता हूं कहां पैसे उड़ाता हूं कौन सरागा लाता हूं देखनी है लेके जलो इसको नहीं दिखाते हैं इसको विश्व सरूप नहीं बना चल दिलिप आप चल कि अप्राइब आपर जाएब जाना भे इसको नहीं लूटेंगे दरी जा अंदर जा अवे जाना भे इसक्षित नहीं लूटेंगे दरी आजा अंदर आना कमीज उतार ये पहन ले हमारे पास सिर्फ बानवे करोड की पूंजी है सिर्फ की गिंती है एक हजार एक सो चबिस वहां इससे ववंडर तो क्या हवा तक पढ़ाने कर पाएंगे हम लोग ऐसे चलता रहा तो गंतवे तक पहुंचने में दस ताल लग जाएंगे तक हमारे कांती दभी रहेगी जमीन में सुसेफ सुरक्षित और यहां करंगर के राजा अपने बेटे को विलायत भेच रहे हैं पढ़ने के लिए जैक अचल वेंट अप तब एल तो फैच अपोसली का हुआ उपर से हला बोल खचा भी कर रहे हैं अरे भाइब अगर आप अपने बेटों को अपने पोतों को इसकांती में शामिल नहीं करोगे तो क्या कांतीकारी में कश्मीर से उधार लियाओं अपने अपने चूत्रों पे ठीके रहने से करांती नहीं आएगी यहां इकटा होने से करांती नहीं आएगी करांती चाहिए ना तो चहरे पर गुलाल नहीं खून की लाली मलनी पड़ेगी अपने खलाने खाली करने पड़ेगे असली कांती चाहिए तो ये लाल रंग हटा कर असली चहरे लेकर सामने आओ वरना बंद करो ये ड्वोंग जैराश पता दा